नमस्कार आशा करता हूं आप सब अच्छी हो और आप इस टेड़ी भी अच्छी चल रही है तो उमीद करता हूं आपको जो हमने साइस की स्रीज श्टार्ट की है जर्नल साइस की फिजिक्स जो अभी हम पढ़ रहे हैं तो आपको पसंद आ रही होगी तो ज्यादा ज्यादा नमस्कार के सबाईक सक्राइबेर लाए कारण प्षाइब करें जो के क्टिशन चैर प्रेड बाईक्नार केलों के लिए केड़ा शक्राओन से प्रयान होने केया आप अपना प्यार जैर्णा कॉमेंट करें इसे मुझे मुझे मूटिवेशन मिले कि हाँ आपको यहाँ और सब्सक्राइब तरीके से पढ़ाने कोशिश करूंगा कि आप मुझे लगेगा कि आपको इस चीज की रिक्वाइर्मेंट है ये टोपिक कराना चाहिए तो वह आप मुझे बताते रहे हैं सर्दियां बहुत ज्यादा बढ़ी है तो अपने स्वास्ते का विसेश जा रखे सर्दी से बचके रहें रात में जितना होस के उतना पड़ें क्यूंकि दिन चोटे हो रहे हैं रात बढ़ी है सर्दियों में तो रजाई के अंदर बैठे रहे हैं कुछ खाते पीते रहे हैं म दिखा है विसेश चोतिक जर्च बढ़ी है जो हमने से जर्च अवाड देख है। और आप समस्ते हों क्या होता है और चाल कि या बोले तो कि एवरेज आवरेज स्पीड क्या होता है इसका मतलब यह यह बैसिकलिए और चाल का कोई जिसमानों की आप बात करें कि हमें कोई पीजी क्या कर रही है और उस दूरी को हम क्या कर रही यह महानुट A और पॉंट B पे पर जा रही है तो किसी आप ऐसाल दो तरह कुलती है वेसे तो एक तो osl चाल होती है कि हम दूरी क्या कर रहे werd कोई और उसमें हम अलग अलग टाइम लहत ठएक है तो उसमें पोस्त चाल केसे निकाला है निए टाइम के पोडिक हमारा उस इतना इतना टाइम लगा था मतलब इस एर दूरी से जाने पर मालवए 10 किलो मिट्र है कोई केंडिट जा रहा है यहां से यहां वो कितना ले रहा है एक घंटा ले रहा है तो दूरा केंडिट जा रहा है कितना ले रहा है कि दूरी तो यहां किया है हमारी फिक्स है बत टाइम हमारा क्या हो रहा है यहां पे चेंज हो रहा है जो हम इसमें औस चाल निकालने वाले हैं इस सिचुएशन के अंदर वो मारी औस चाल किसके रिस्पेक्ट में निकलेगी टाइम के रिस्पेक्ट में ठीक है दूसरी हम औस चाल किसके रिस्पेक्ट में निकालते हैं कि हमारा टाइम सेम है मालो ये पॉइंट ए है और ये माल पॉइंट ए में हैं ये परसन ए है कोई आदमी ए है ये चला 40 मिनिट में इना चला साथ किलोमीटर फिर आदमी भी आया परसन भी ये चला एक घंटे में साथ किलोमीटर ठीक है सोरी, सोरी, एक मिन्ट, ये चला 40 मिन्ट में 7 किलो मिन्ट, आदमी दूसरा आया, प्रसंद भी, ये चला 40 मिन्ट में, मालो 10 किलो मिन्ट, ठीक है, आदमी तीसरा आया, वो चला 40 मिन्ट में 8 किलो मिन्ट, इसके रिस्पेक्ट में क्या परते हैं, इस सिट्वेशन में, ये हमा इस situation में हम क्या करते हैं, यहां क्या है? Time same है Time क्या है यहां पर distance क्या हो रही है? Change हो रही है X के respect में हम और style भी निकालते हैं पहला जैसे देखते हैं नमबर 2 में देखें और नमबर 1 में देखें पहले नमबर 80 बात करें इसमें क्या है दूरी? नमबर must आहरी तो same है दूरी क्या है? यह क्या है? नमबर यह है। जब बस्तु भिन-भिन चालो में समय समान चलती है समान समय तक चलती है है यह उसमे हम बस्त चालब के से निकालते हैं और जब क्या होता है? दूसरे में क्या है? जब बस तू भिन भिन चालों में समान दूरी तेया करती है इसमें क्या है दूरी समान तेया कर रही है पर चाल क्या इसमें भिन भिन इसका हम ओस चाल कैसे निकालेंगे जब क्या होता है कि दूरी समान है हमाई और उसकी क्या है भिन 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 तब ये इन समे क्या होता है कि मतलत चाल भिन भिन होगी है चाल समान है दूरी क्या होगी भीन भीन होगी। उस रिस्पेक्ट में हम कैसे निकालते हैं हुस चाल बी बन प्लस बी डिवाइड होई 2 इस फोर्म के से हम गोसचाल निकालते हैं। खिंक है यह जह तो थी हमारी इसके बाद हम कोन सा देखेंगे जो देखने वाले वह है इसको भोलत veil थे तरहन क्या होता है एक्सलरेशन होता है वेग में परिवर्तन की दर कोई क्या कहते है तरण कहते है देख हमें वेवसरी पड़ाई था उसमें परिवर्तन की दर होती है वो क्या होता है लाता है हमारा एक्षेलरेशन इंगता है या खिंद है लिख है लिख लो आप दन है जा एक्षेलरेशन है अब fifty-third जो चैनिद्ट की नोट्स बना रहे हैं बात में जब आप पड़ोगे क्योंकि अपना हाथ से लिखा होता है उसकी बात अलग होती है जब अपने पुद हाथ से लिखते हो तो उसकी ये बात अलग होती है कि आपको अच्छा समझे हो है खेहêu दाला सीखवशाल के hungryraph funcion प्रणा हूता है तो इसलिभी समझाता है वेव में प्रिव्तन की दर को क्या कहते है तो आलणे करते है जो type relationships class पुर्णा ले हो रीख ले ले उतार ले या गॉर्णा का स्कृ्रीन सोटू में और इसका मातर今 वह जो aí क्षब क्या होता है वो सकता है रिंथाथ्मक्त भी हो सकता है और खौका? यह करता है बसक्ति को किसी वस्तु वस्तु का यह प्रेञ प्रिणाम के सम्हें के साथ यह जो त 생IVE है किसी वस्तु का जो वेग है, प्रणाम के समय के साथ साथ बढ रहा है, तो वो क्या होगा, पोजिटिव होगा, और किसी वस्तु का वेग प्रणाम के समय के साथ साथ घट रहा है, तो वो इमारा एक्सेलेशन क्या होगा, नेगिटिव होगा, तो ये तो हमारा गतियन मोशन के अब हम इसमें क्या देखेंगे जो बात करने वाले हैं वो न्यूटन के जो गती के तीन नियम है ना वो देखेंगे उससे पहले मैं आपको छोटी सी चीज को बता दूँ इसका वी कॉस्टन बहुत वार आ जाता है उडियन काल क्या होता है इसको हम बोलते है फ्लाइट टाइ इसका वी कोश्चन आता है इसको फ्लाइट टाइम क्या होता है उडियर काल या फ्लाइट टाइम क्या होता है किसी वस्तु को हम पिर्थवी के उपर फेंकने कोई जल्दा कोई चीज है जैसे मालोग गेंद है हम पिर्थवी से खड़े हां पर खड़े हम उपर फेंकेंगे ठीक है उपर की और अंतरिक्स की तरफ जब वो जाएगी उपर और उसके बाद में क्या है वो एक नीचे भी आएगी तो वो जिस एंगल से जा रही है और जितना टाइम ले रही है जाने और आने में ठीक है ज में बबूरं dip रह दूर्ग कोई पिंड नियसान है जिसके हम यहां आ यह उपर जाएगी फिर वापिस के बाब निच्चे आएगी ठीक है उपर जाने में निच्चे आने में तो टाइन लग सब्सक्राइब या उडियन कल आzh लोग उसको क्या बोलते हैं उसको पिर्थ्वी पर आप लिख सकते हैं उडियनकार उडियनकार लेखो आप पिंड को पिंड को फेंकने पिंड को फेंकने तथा वापस पिंड को फेंकने था वापस फिर्थ्वी पर गिर्ने फिर्थ्वी पर गिर्ने के बीच के बीच के सन्य को क्या कहते हैं उडियन कार्ड या फ्लाइट टाइम कहते हैं किसी पिंड को फेंकने तथा पिल्थवी पर वापस आने में जो टाइम लगता है उसी को हिंग क्या होता है उडियम का अब अब उसका फोर्मॉले की बात करते हैं कि कितना थाइम होता है तो 2 u sin theta upon में क्या होता है जी ठीक है इसका मतलब तो टाइम हो जाता है ये ये इस एंगल से फिंका जा रहे हो थीटा एंगल होगा जी गरिविटेशनल गुट्वाक्शन होगा वो यू यहां पर क्या होता है प्रादम में बेग होता है आप लिख सकते हो ट का मतलब टाइम हो होता है जी का मतलब क्या होता है जी का मतलब गुर्ट्वाक्शन होता है ठीक है ठीक्टा का मतलब हमारा होता है कोण या इंगल जी स्कून से फेख रहे हो यू का मतलब क्या होता है तारण भीक तो यह हमारा बिएल कार रहते है फ्लाइट लिख लो या स्क्रीन सो टेले लो जैसे बाद लो यह होता है ठीक है इस यह से कोई बस तो पर क्यों फेनी जा रहे है ठीक है तो यह हमारा क्या होता है साइन थेटा होता है, यू साइन थेटा हाला ये और इसमें जो अमारा निचे वामिस आएगा तो क्या? क्या लगेगा? उर्द्वाक्षन लगेगा, ठीक है तो निचे का आपीश हो रहाएगा क्योंकि ये कोई हाइट ये ठेह घायेगा, उपर जाएगी कोई हाइट तो भी हुगी, फिर से निचे लगेगा है कै उपलब आक्षन लगेगा और ये वे अमारा स्ammen ही त estas ही ये विर्णू साइस को सम्हलेगा आप असानी से समझ सकते हो बटा आप इसका फॉर्मूला यह याद रखें यह के बार कुछ लिए रहता है कुस्टिन में एक नंबर का इंजाम के अंदर उडेन का लिया फ्लाइट टाइम का फॉर्मूला क्या आगता है कौन सा है इस तरहें इसे फॉर्मूल में एक essence फॉर्मूल में यह प्लाइड जैएक तो आपको याद रखना है अब हमारा आगे का जो पार्ट रहेगा वो रहेगे न्यूटन के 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 न् अब हमारे नूटन के गती के तीनियम होते हैं बेसिक तुम आपको बता दूँ एक जड़तव नियम था वस्तू रेश्ट में तो वह रेच्ट में रहेगी या मोशन में रहेगी तब तक उस पे कोई एक्स्टरनल फोर्स नहीं लगा रहे हैं कि वारी बदल नहीं लगा रहे हैं दूसरे क्या होता है एक्स्टरन जो उपन हो रहा है उसका उसकी बुणिंग फैल लगता है ठास में खर नहीं नहीं जो और नहीं क्या हो है तो जिन सिट से मिलले से समझेंगे विटाश समा इसमिए हैं किसी दाका देंसे क्ल वाल में यह क्लास में जदर जदर वीडियो को शेर करें लेगे के तो आपने चोटा भाई जाने जोड़ा इस पढ़ रहा है तो आपने चोटा वाले बहुत बैर जादा जादा वीडियो को सेयर करें क्योंकि फीजिक्स पढ़ रहे हैं सब के काम आने वाले 9, 10, 11, 12 कोलेज वाले के कॉंपिटिसिन वाले के तो सब के लिए रिपोर्टेंट है मिलते हैं कल बल रही क्लास में कैसे अपना प्यार देते रहे धन्यवाद जाहिए